तो यार यहाँ पर आप आसानी से देख रहे होंगे कि यहाँ पर आपको दिख क्या रहा है कि अनुकूलन। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वह है अनुकूलन, कि अनुकूलन आखिर होता क्या। तो आप ध्यान दीजिएगा बातों पर, जो बातों को मैं अभी भी बतलाऊंगा, कान खोलकर सुनिएगा। हमारा जो अनुकूलन होता है ना, बहुत ही ईजी होता है। जैसा कि मैं आपको अनुकूलन का और भी नाम है जो कि हम आपको परिचित करा दे रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अनुकूलन को हम और भी नामों से जान सकते हैं, जो कि यहाँ पर आपको आसानी से देखने को मिल रहा होगा। तो अनुकूलन को हम इस इस नामों से बुला सकते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा। तो मेल भी कह सकते हैं, और इसके बाद समायोजन और भी हम कह सकते हैं सामंजस्य, और इसके बाद सुधार भी हम कह सकते हैं अनुकूलन को। मतलब इसका मतलब होता है, अनुकूलन का मतलब ये सब होता है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं समन्वय और कह सकते हैं व्यवस्था, और इसके बाद और भी हम कह सकते हैं अनुकूलन बनना, और इसके बाद हम ये भी कह सकते हैं अनुरूप बनना, और कह सकते हैं अनुरूप होना, और कह सकते हैं अनुरूपण। तो इसका जो मतलब होता है ना, ये होता है आपको ये सब नामें होती है, लेकिन ये सब नामे से तो अच्छा है ये हमारा अनुकूलन ही क्या है, बहुत ही सिंपल है। तो सिंपल है ना, तो यह कमाल की है। यहाँ पर आप डिफिनेशन देखने का प्रयास कीजिएगा, और डिफिनेशन देखने के बाद आप देखिए क्या आपको मन में होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिफिनेशन जो है कुछ इस प्रकार की है कि लिखा क्या हुआ है कि वही विशिष्ट संरचना। अब बात आती है वही विशिष्ट संरचना आखिर होता क्या है। तो गाइस जैसा कि आप सबको पता है कि हमारी गाय जो है क्या भैंस की तरह मिलती है? नहीं मिलती है। हमारी जो पंछी है क्या आपको बकरी की तरह मिलती है? यानी ऐसे समझिए कि हमारा पंछी उड़ सकता है, क्लियर। क्या हाथी हवा में उड़ सकता है? नहीं ना। पंछी घोंसले में रह सकती है, बट क्या यहाँ पर काऊ बिफेलो ये सब घोंसले में रह सकते हैं? नहीं ना। तो यही होता है कि वही विशिष्ट संरचना। अब बात आती है विशिष्ट यानी उसका मेन संरचना, यानी संरचना का जो मतलब होता है ना, वो आपको होता है आकृति, आकार, प्रकार, ये सब होती है। तो वही विशिष्ट संरचना, जैसे गाय का आकृति कैसे, उसका आकार कैसा है, उसका बनावट कैसा है, जैसे आप शेर का बनावट कैसा होता है और गाय का बनावट कैसा होता है, अलग-अलग होता है ना। तो गाय और शेर का बनावट जो होता है वो अलग-अलग होता है। उसी प्रकार यहाँ पर जो परिभाषा में लिखा गया हुआ है कि वही विशिष्ट संरचना, उसका वही मेन जो आकृति है ना, अथवा स्वभावगत, स्वभावगत यानी प्राकृतिक विशेषताएं, विशेषताएं का मतलब लक्षण कह सकते हैं, हमारा क्या हो जाएगा लक्षण, उस, उसका स्वभावगत विशेषता यानी प्राकृतिक लक्षण जो किसी पौधे अथवा जंतु को उसके परिवेश में। अब बात आती है परिवेश आखिर होता क्या, तो मेरे प्यारे साथी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो परिवेश होता है ना, परिवेश का मतलब होता है हम जहाँ पर हैं ना, जहाँ पर हम अपना जीवन बिताते हैं, जहाँ पर जीवन यापन करते हैं, वही आपका परिवेश कहलाता है।
तो आप अभी जहाँ पर हैं वह आप एक परिवेश में हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है कि वही विशिष्ट संरचना, वही विशेष संरचना अथवा स्वभावगत यानी प्राकृतिक विशेषताएं यानी लक्षण जो किसी पौधे, पौधे तो आप समझ ही रहे हैं, अथवा जंतु को उसके परिवेश में यानी जहाँ पर है वहाँ, वह घर में सामान्य रूप से रहने की क्षमता प्रदान करते हैं, तो वही आपका अनुकूलन कहलाता है। समझें अनुकूलन आई कि नहीं आई। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अनुकूलन का जो परिभाषा है कुछ इस प्रकार की है। तो परिवेश में यानी जहाँ पर आप हैं वहीं पर सामान्य रूप से रहने की हमारे पास क्षमता जो प्रदान करते हैं ना, वही आपको कहलाता है अनुकूलन। चाहे आप यहाँ पर देख सकते हैं, चाहे आप यहाँ पर स्थलीय हो, यहाँ पर इसको घेरा लगाते हैं, चाहे आप स्थलीय हो, स्थलीय यानी हम एक स्थलीय पर हैं, और वायवीय यानी कह सकते हैं जो हवा में हो। हालांकि पंछी जो होती है हवा में तो अपना घोंसला बनाती ही बनाती है, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं पंछी भी है जो वह भूमि पर आती ही आती है, ठीक है। खाना उसका जो है भूमि पर ही मिलता है, ना कि वायुमंडल में उनको खाना नहीं मिलता। तो वायवीय हो गया, और इसके बाद कह सकते हैं मरुस्थलीय। तो आप समझ ही रहे हैं रेगिस्तान जो है वह क्या है, मरुस्थलीय जगह है, यानी उसमें बलुआई जगह, तो बलुआई जगह को हम बोलते हैं मरुस्थलीय। और यहाँ पर देख सकते हैं पर्वतीय, और इसके बाद है जलीय, और सभी जीवों में होता है। वह जो जीव है वह स्थलीय हो सकता है, या तो वायवीय हो सकता है, या तो मरुस्थलीय हो सकता है, या तो पर्वतीय, या तो जलीय, या तो सभी जीवों में यह होता ही होता है। क्या तो आप समझ रहे हैं कि मछली का शरीर का बनावट कैसा होता है, और कुत्ता का, बकरी का, और शेर का, और पंछी का, तो ये सब का शरीर का जो बनावट होती है ना, सबका क्या होता है, अलग-अलग होता है। तो अगर आप इसका अनुकूलन का जो परिभाषा लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर है, आप यहाँ पर इसको आसानी से लिख सकते हैं। तो अनुकूलन आपको समझ आई हो तो ज़रूर बताइएगा। और हम ऐसे भी कह सकते हैं कि यार पौधा और जीवों के विशिष्ट लक्षण, हमारा पौधा और जीवों में तो बहुत अंतर है, इसका विशिष्ट लक्षण एवं स्वभाव जो उनके एक विशेष आवास में रहने के अनुकूलन बनाते हैं, तो वही यार अनुकूलन कहलाता है। अगर आपको समझ आई हो तो ठीक है, और नहीं तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिखकर जा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तो बने रहें और जुड़े रहें। Bye bye, take care, best of luck.